मौत का शिकर्जा बने मुंबई पूने एक्स्प्रेस हाइवे पर दुर्घटनाय होना आम बात हो गई है सुमवार की राद भी इस हाइवे पर एक भयानक हाथसा हुआ जिसमें सामान से लदा एक टेम्पो धू धू कर जल गया मुंबई पूने एक्स्प्रेस हाइवे कब किसे निगल लेगा बताना मुश्किन है क्योंकि इस एक्स्प्रेस हाइवे पर दुर्घटनाय होना आम बात हो गई है पिछले कुछ सालों में ऐसा एक भी दिन नहीं गुजरा होगा कि जब इस हाइवे पर दुरखट ना होनी की खबर ना आई हो सुमवार की रात को भी इस हाइवे पर भयानक हाथसा हुआ जिसमें सामान से लदा टेंपो धूधू के जल गया हालाकि इस हाइवे में किसी भी प्रकार की जीवी थानी नहीं हुई पर उन्तु लाखों का सामान स्वाहा हो गया सुमवार की रात बोरघाट में हुई यह दुरघटना किस कारण हुई इसका अभी पता नहीं चल पाया है पर उन्तु हो सकता है कि शौट सर्कित से ही आग लगी हो गटना की जानकारी मिलते ही खोपोली पुलिस और दमकल विभा की गाडियां गटना सल पर दाखिल हुई पर उन्तु दमकल गर्मी टेम्पो को जलने से नहीं बचा पाये क्यूंकि आग की लप्टे इतनी बढ़ चुकी थी कि पूरा आस्मान लाल हो उठा टेम्पो को लगी आग की जानकारी मिलते ही टेम्पो चालक सुचारू रूप से बाहर आ गया इस मामले में खोपोली पुलिस तहकीकात कर रही है ब्यूरो रिपोर्ट करनाला टीवी